तो पार्ट नंबर यहाँ पर बेसिकली हम नाइनटीन्थ के बारे में बात कर रहे हैं। तो पार्ट नंबर 19 में यहाँ पर आर्टिकल 361 से 367 तक है। तो यहाँ पर कुछ मिसलेनियस, मिसलेनियस प्रोविजंस हैं, ठीक है। और टोटल मिलाकर के, हम्म, लगभग 19 के अंदर 7 आर्टिकल्स हैं, 361 से 367 तक। फिर आता है पार्ट नंबर, हम्म, 20। तो पार्ट नंबर 20 में आर्टिकल 368 है जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में बात करता है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में बात करता है। और 368 है एंड then इसके अंदर लगभग टोटल 2 आर्टिकल्स हैं, ठीक है। फिर तो पार्ट नंबर 21 के अंदर आर्टिकल 369 से लेकर के 392 तक है। और इसके अंदर ना बहुत सारे, अ, टेम्परेरी, ट्रांसिशनल, ट्रांसिशनल जो टेम्परेरी हैं और ट्रांसिशनल हैं, और कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं, ठीक है। अ, जो स्पेशल प्रोविजंस हैं इनको मिलाकर के टोटल twenty four, 24 articles इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। तो बेसिकली यहाँ पर अब हम बात करते हैं part number 22, the last part of Indian constitution. अ, यहाँ पर ना कुछ, अ, हम कह सकते हैं आर्टिकल हैं लगभग 393 से लेकर के 395 तक, और ये हैं शॉर्ट टाइटल, कमेंसमेंट, ठीक है, सॉरी हाँ लिख देते हैं कमेंसमेंट, ठीक है, और रिपील ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो यहाँ पर ना शॉर्ट टाइटल के ऊपर कुछ बातें की गई हैं और साथ-साथ यहाँ पर रिपील के बारे में, अ, और कमेंसमेंट के बारे में बात की गई है। तो जो कमेंसमेंट है, तो कमेंसमेंट बेसिकली, अ, एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हम शुरुआत करते हैं किसी चीज़ की। तो हम, अ, कैसे मतलब, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करते हैं उसके बारे में, और रिपील के बारे में इसमें बताया गया है। रिपील की जो कंडीशन है उसमें ये होता है कि कैसे आप, अ, किसी भी लॉ को, अ, नो लॉन्गर वैलिड कर सकते हैं, मतलब कि उसे कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो रिपील का मतलब है कि किसी भी लॉ को वापस लेना, और कमेंसमेंट का मतलब है कैसे उसकी शुरुआत करनी है कॉन्स्टिट्यूशन में लाने के लिए। तो टोटल मिला करके यहाँ पर तीन आर्टिकल्स हैं। अब कुछ स्पेशल आर्टिकल्स हैं जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले आता है आर्टिकल नंबर 368। तो आर्टिकल नंबर 368 जो है क्या कहता है, तो ये basically of the constitution gives the impression that parliament's amending power are absolute and encompass all parts of the document. ये कहता है कि जितने भी पार्ट्स हैं इस पूरे डॉक्यूमेंट के उन सब पे लागू होता है और पार्लियामेंट के पास ही अमेंडिंग पावर है किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन को कन्वर्ट करने के लिए, मतलब किसी भी आर्टिकल को कन्वर्ट करने के लिए बेसिकली, ठीक है। तो ये कहता है कि पार्लियामेंट, पार्लियामेंट अमेंडिंग पावर, जो उसके पास में अमेंडिंग पावर है वो क्या है, एब्सोल्यूट है बेसिकली, एब्सोल्यूट एंड एनकम्पास, और ये सब पर लागू होती है, encompass all parts of the document, of the document, ठीक है। However the Supreme Court has acted as brake to legislative enthusiasm of parliament ever since independence. तो हम यहाँ पर बेसिकली कह सकते हैं कि इसके ऊपर ब्रेक के लिए, ब्रेक के तौर पर एज ब्रेक, तो वो आपका सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक तरह से ब्रेक के तौर पर है। With the intention of preserving the original ideals envisioned by the constitution makers, the apex court pronounced parliament cannot distort, damage or alter the basic feature of the constitution. इसीलिए उन्होंने एक स्टेटमेंट कही जिसमें कहा गया कि parliament can not, parliament can not distort, distort, damage और alter the basic feature, basic feature of the constitution, of the constitution under pretext of amending it. कि मतलब कहने का मतलब ये है कि, अ, पार्लियामेंट ना कि अमेंडमेंट के नाम पर ऐसा नहीं कर सकती कि किसी भी पार्ट को इसमें से डिस्टॉर्ट कर दे, जो इसका मेन बेसिक स्ट्रक्चर है उसे डिस्टॉर्ट कर दे। डिस्टॉर्ट का बेसिक मतलब यहाँ पर ये है कि वो चेंज कर दे, मतलब कि उसका कहने का मतलब कुछ और है बात का, लेकिन वो उसे चेंज कर दे, मतलब कि उसकी जो शेप है उसे बिगाड़ दे एक तरह से। डैमेज करना मतलब उसे ख़त्म कर देना, ऑल्टर करना या उसे आ, मतलब ऑल्टर करना, एक तरह से काट देना उसको, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों तीनों मतलब हैं। यहाँ पर ऑल्टर का मतलब यही है कि अपने हिसाब से चेंज कर देना चीज़ों को, ऑल्टर करके कर देना। तो पार्लियामेंट के पास में ऐसी पावर नहीं है कि जिससे वो डिस्टॉर्ट कर सके, डैमेज कर सके और ऑल्टर कर सके बेसिकली। तो ये Article 368 है सुप्रीम कोर्ट का, ये इसके ऊपर एक तरह का एडवाइस है इन लोगों को, ठीक है। The phrase basic structure itself can not be found in the constitution, क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर नाम की कोई चीज़ यहाँ पर नहीं है किसी पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। The Supreme Court recognise this concept for the first time in the historic Kesavananda Bharati case in 1973। और ये सारी कहानी केशवानंद भारती केस से शुरू होती है, जिसके अंदर पूरा बताया गया था कि मतलब ये बेसिक स्ट्रक्चर को ऑल्टर नहीं कर सकते हैं यहाँ पर। Ever since then the Supreme Court has been interpreter of the Constitution. Supreme Court क्या है? इंटरप्रेटर है। जब हम सुप्रीम कोर्ट की बात करेंगे तो ये एक तरह का इंटरप्रेटर है, इंटरप्रेटर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। And, and interpreter of the constitution and the arbiter of all amendment made by the parliament. और ये बेसिकली ना एक अर्बिटायर की तरह यहाँ पर वर्क करेगा। अर्बिटायर का मतलब यहाँ पर ये है कि जो डिस्प्यूट सॉल्व करता है, अगर कोई अमेंडमेंट यहाँ पर होती है तो उसके ऊपर कोई अगर डिस्प्यूट होता है तो उसे सॉल्व करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑथराइज है, ठीक है। तो ये आपका Article 368 है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर सेकुलर इंडिया के बारे में। तो टॉपिक है secular India. The constitution.
So guys, एक रिक्वेस्ट थी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.